दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में।
में
दोस्तों चलिए बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं।
हैं।
वीडियो शुरू करने से पहले आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में शहरों में जल्द गरीबों के लिए बनेंगे बहुमंजिला भवन। सीएम नीतीश बोले, कोई भी योग्य व्यक्ति घर से वंचित नहीं रहे, इसे सुनिश्चित करे। जी हाँ, राज्य के शहरों में रह रहे बेघर, गरीब, भूमिहीन के आवासन के लिए जल्द बहुमंजिला भवन बनेगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने नगर विकास एवं आवास विभाग को इसकी कार्य योजना पर तेजी से काम करने का निर्देश दिया है। मुख्यमंत्री ने गुरुवार को एक अन्य मार्ग में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से आत्मनिर्भर भारत के साथ निश्चय दो के अंतर्गत शहरी क्षेत्रों में गरीबों के लिए बहुमंजिला आवास से संबंधित समीक्षा बैठक की और पदाधिकारियों को कई निर्देश दिए हैं।
हैं।
मुख्यमंत्री ने कहा कि गरीब, बेघर, भूमिहीनों के लिए हम लोगों ने बहुमंजिला भवन निर्माण की योजना बनाई है। उन्होंने बहुमंजिला भवन निर्माण के लिए स्थलों का चयन कर निर्माण कार्य जल्द शुरू करने को कहा है। अगली बड़ी खबर, शहरों में पेट्रोलिंग के लिए बनेगी पुलिस की नई बीट, तय होंगे अधिकारियों और कर्मियों के दायित्व। शराब को लेकर डीजीपी ने दिया यह निर्देश।
देश।
बिहार के शहरों में रात्रि गश्ती के लिए नए सिरे से बीट तय की जाएगी। साथ ही इसके लिए प्रतिनियुक्त पुलिस अधिकारियों और कर्मियों का दायित्व भी किया जाएगा। जिला अनुमंडल मुख्यालय वाले शहरों के साथ प्रमुख बाजार में इस पर विशेष ध्यान रखने को कहा गया है। डीजीपी एस के सिंघल ने गुरुवार को पुलिस के सभी प्रभागों की समन्वय समिति की बैठक की अध्यक्षता करते हुए यह आदेश दिया है। पुलिस मुख्यालय में इस बैठक में पुलिसिंग से संबंधित अन्य मुद्दों पर भी चर्चा की गई और अफसरों को टास्क भी सौंपे गए। आपको बता दें कि डीजीपी ने रात्रि गश्ती को चुस्त दुरुस्त रखने के लिए चेकिंग का भी निर्देश दिया है। जिला स्तर पर वरीय पदाधिकारी इसकी अक्सर चेकिंग करेंगे। वहीं पुलिस मुख्यालय के स्तर से भी टीम रात्रि गश्ती की चेकिंग करने आएंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार में बनेगा 480 किलोमीटर लंबा एक्सप्रेसवे, डीपीआर तैयार, गंगा नदी पर 18 पुलों का होगा निर्माण। जी हां, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे गोरखपुर से सिलीगुड़ी तक बनेगा। इसमें बिहार के भीतर 480 किलोमीटर एक्सप्रेसवे बनेगा। इसके लिए डीपीआर बन गया है। उन्होंने मुख्यमंत्री से अपील की है कि बिहार में जो भी संभावित नक्शा है वह भेज दे, उसे मंजूरी मिलेगी। साथ ही उन्होंने कहा कि बिहार में गंगा नदी पर 18 पुलों का निर्माण कर रहे हैं। पटना में महात्मा गांधी सेतु पर काम चल रहा है। निर्माणाधीन सभी पुल तैयार होने से उत्तर प्रदेश, झारखंड सहित अन्य राज्यों के लोगों को काफी लाभ मिलेगा।
अगली बड़ी खबर, एक सौ उनतीस किलोमीटर कम हुई मुंगेर से खगड़िया की दूरी। मुंगेर में सीएम नीतीश ने श्री कृष्ण सेतु का किया लोकार्पण। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी भी वर्चुअली हुए शामिल। जी हां, मुंगेर और खगड़िया को जोड़ने वाले छह सौ छियानवे करोड़ की लागत से गंगा नदी पर बनी 14.5 किलोमीटर लंबी रेल सह सड़क पुल का उद्घाटन किया गया। गुरुवार दोपहर दो बजे केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने वर्चुअल माध्यम से सीएम नीतीश कुमार के साथ यह उद्घाटन किया। इस दौरान मौके पर केंद्र सरकार के मंत्री गिरिराज सिंह, वीके सिंह के अलावा उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद, रेणु देवी एवं बिहार सरकार के मंत्री नवीन सम्राट चौधरी, मुंगेर के सांसद राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह, राज्यसभा सांसद के अलावा कई विधायक एवं विधानसभा परिषद मौजूद रहे। आपको बता दें कि इस पुल के बनने से मुंगेर से खगड़िया की दूरी एक सौ उनतीस किलोमीटर कम हुई है। अगली बड़ी खबर, बिहार यात्रा पर निकलेंगे आरसीपी सिंह। एक मार्च को सीएम नीतीश के जन्मदिन पर करेंगे शुभारंभ, जनता को विकास कार्य से कराएंगे अवगत। जी हां, आरसीपी सिंह ने शुक्रवार को पटना स्थित अपने आवास पर अपने करीबी नेताओं और समर्थकों को बैठक पर बुलाया था। इस दौरान उन्होंने बिहार दौरे पर निकलने का बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि नीतीश जी अभी लंबे समय तक सीएम रहेंगे। लोगों को संबोधित करते हुए आरसीपी सिंह ने कहा कि एक मार्च को नीतीश जी का जन्मदिन है। ऐसे में एक मार्च 2022 से एक मार्च 2023 तक हम लोगों के घर घर जाकर नीतीश कुमार द्वारा किए गए विकास कार्यों के बारे में जानकारी देंगे। सीएम नीतीश के व्यक्तित्व और कृतित्व को भी लोगों तक पहुंचाएंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार में नौ नए सैनिक स्कूल खुलेंगे। देश भर में पीपीडी मोड के तहत 100 स्कूल खोलने की तैयारी। जी हाँ, बिहार में एजुकेशन सेक्टर को लेकर एक अच्छी खबर है। राज्य के अंदर नौ सैनिक स्कूल खोलने की तैयारी हो रही है। यह नए सैनिक स्कूल पीपीडी मोड में खोले जाएंगे। दरअसल केंद्र सरकार ने देश भर में 100 सैनिक स्कूल खोलने का फैसला किया है। यह सभी राज्य सरकार या प्राइवेट सेक्टर के साथ पीपीडी मोड में खोले जाएंगे। कुछ स्कूलों को एनजीओ के साथ करार कर भी संचालित किया जाएगा। आपको बता दें कि बिहार में सैनिक स्कूल खोलने के लिए कुल 15 आवेदन मिले हैं। इनमें से 9 को सही पाया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड की दसवीं की परीक्षा 17 फरवरी से डेट शीट जारी, देखिए पूरा शेड्यूल। जी हाँ, वार्षिक माध्यमिक परीक्षा 2022 का आयोजन आगामी 17 फरवरी से 24 फरवरी 2022 के बीच आयोजित की जाएगी। इसके लिए जिला अंतर्गत चौहत्तर केंद्रों पर संचालित होगी। प्रथम पाली साढ़े नौ बजे से पूर्वाह्न से बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक होगी और, और द्वितीय पाली दोपहर एक बजकर पैंतालीस मिनट से शाम पाँच बजे तक होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सत्रह फरवरी को दोनों पालियों में मैथमेटिक्स की एग्जाम ली जाएगी। वहाँ अठारह फरवरी को साइंस की, उन्नीस फरवरी को सोशल साइंस और इक्कीस फरवरी को इंग्लिश का एग्जाम लिया जाएगा। वहीं बाईस फरवरी को मातृभाषा का एग्जाम लिया जाएगा। इसके अलावा तेईस फरवरी को दूसरी भारतीय भाषा का परीक्षा लिया जाएगा और चौबीस फरवरी को एडिशनल सब्जेक्ट का परीक्षा लिया जाएगा।
अगली बड़ी खबर, अब विधानसभा की तर्ज पर पंचायत में होंगे सवाल जवाब, प्रतिनिधियों को लिखित उत्तर देंगे कार्यपालक पदाधिकारी, जाने प्रक्रिया। जी हाँ, लोकसभा में सांसद और विधानसभा में विधायक जिस तरह से सवाल करते हैं और संबंधित सरकार उसका उत्तर देती है, इसी तर्ज पर व्यवस्था सूबे के त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थानों में लागू की जाएगी। इसको लेकर पंचायती राज विभाग विस्तृत दिशा निर्देश तैयार कर रहा है। जल्द ही इसको लेकर आदेश जारी किया जाएगा। ग्राम पंचायत के निर्वाचित प्रतिनिधियों को पंचायत की होने वाली बैठकों में उनके सवालों का जवाब दिया जाएगा। पंचायती राज के माध्यम से चल रही योजनाओं के संबंध में प्रतिनिधि सवाल करेंगे, जिसका लिखित में उत्तर उन्हें दिया जाएगा। पंचायत के प्रतिनिधि यह जान सकेंगे कि उनके यहाँ चल रही योजनाओं की क्या स्थिति है। अगर कोई लंबित योजना है तो उसके बारे में भी वे जान सकेंगे। इससे पदाधिकारियों पर कार्य को समय पर हर हाल में पूरा करने का एक दबाव भी बना रहेगा। अगली बड़ी खबर, गंगा किनारे सभी गांवों में ड्रोन से होगी कार्रवाई। बिहार के 12 जिलों में 17 ड्रोन रखेंगे शराबियों पर नजर। जी हाँ, राज्य में शराब के अवैध निर्माण और इसके कारोबारियों पर नकेल कसने के लिए ड्रोन जैसी आधुनिक तकनीकों का भी सहारा लिया जा रहा है। पटना और वैशाली के दियारा इलाकों में इनके उपयोग के सराहनीय परिणाम सामने आ रहे हैं। अब इनका विस्तार गंगा किनारे के सभी जिलों में किया जाएगा। इसके लिए पटना से लेकर भागलपुर तक के गंगा किनारे सभी जिलों को विशेष रूप से रूट मैप बनाकर भेजने के लिए कहा गया है। सभी संबंधित जिलों के एसपी से कहा गया है कि वे अपने अपने जिले के उन इलाकों का पूरा रूट मैप तैयार करके पुलिस मुख्यालय को भेजे, जहां ड्रोन की मदद से छापेमारी की जा सकती है, या उन दियारा इलाकों का जहां पुलिस फोर्स का जाने में समस्या होती है या इनकी निगरानी रखने में बेहद समस्या होती है। बड़ी खबर, बिहार के पशुपालकों को सरकार देने जा रही है बड़ी सुविधा, संविदा पर बहाली की भी तैयारी। जी हाँ, सरकार पशुपालकों की मदद के लिए पशु मोबाइल एम्बुलेंस सेवा शुरू होने जा रही है। पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग की मोबाइल एम्बुलेंस एक कॉल में चिकित्सा के लिए किसानों के घर पर पहुंच जाएगी। शीघ्र ही 300 एम्बुलेंस खरीदने की प्रक्रिया शुरू होगी। मोबाइल एम्बुलेंस के संचालन का मसौदा तैयार कर लिया गया है। योजना के अनुसार एम्बुलेंस पशुपालकों के घर तक पहुंचेगी और पशुओं का उपचार करने के साथ ही दवाएं भी उपलब्ध कराएगी। इसके लिए कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा। प्रत्येक एम्बुलेंस में एक पशु चिकित्सक, एक सहायक और एक चालक की तैनाती की जाएगी। विभाग के मसौदा पर सरकार की स्वीकृति मिलते ही आउटसोर्स पर स्टाफ की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। बड़ी खबर, बिहार के तीन लाख संतावन हजार शिक्षकों के लिए अच्छी खबर, बड़े वेतन के साथ राशि आवंटित करने की स्वीकृति। जी हाँ, राज्य के तीन लाख संतावन हजार पंचायती राज एवं नगर निकाय शिक्षकों को जनवरी से पंद्रह प्रतिशत वृद्धि के साथ वेतन भुगतान जल्द होगा। वित्त विभाग की ओर से शिक्षकों को बड़े वेतन के साथ राशि आवंटित करने की स्वीकृति दे दी गई है। इसे लेकर शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार द्वारा संबंधित निदेशालय को आवश्यक निर्देश भी दिया गया है।
अगली बड़ी खबर 15 फरवरी को बिहार बचाओ मार्च करेंगे चिराग पासवान, राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने की करेंगे मांग। जी हां, लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान कल अपनी मां रीना पासवान के साथ पटना पहुंचे। इस मौके पर उन्होंने कहा कि 15 फरवरी को उनकी पार्टी की तरफ से राज्य सरकार के नीतियों के खिलाफ आक्रोश मार्च का आयोजन किया जाएगा। इसमें उनके परिवार के लोग भी साथ रहेंगे। चिराग ने कहा कि यदि मार्च के दौरान पहले लाठी चलेगी तो वह चिराग पासवान अपने सर पर लेगा। उन्होंने कहा कि ना ही मैं लाठी खाने से डरता हूं और ना ही मुझे पानी की बजोदर से डर लगता है। हालांकि चिराग ने कहा कि मुख्यमंत्री ने पहले ही सारी शक्तियों का प्रयोग कर चुके हैं। उन्होंने मेरे परिवार को तोड़ दिया है, मुझे ही मेरी पार्टी से अलग कर दिया है। उन्होंने कहा कि मेरे पिता भी दो बार बिहार बचाओ यात्रा पर निकले थे। दोनों बार उन्होंने बिहार सरकार की नीतियों के खिलाफ संघर्ष किया था। उन्हीं के नक्शे कदम पर बिहार बचाओ मार्च का आयोजन किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, लालू ने पटना के कार्तिकेय कुमार को बनाया एमएलसी उम्मीदवार। आरजेडी 13 फरवरी को बाकी सीटों पर उम्मीदवारों के नामों की करेगी घोषणा। जी हां, पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के आवास पर पटना जिला के आरजेडी विधायकों और पार्षद की बैठक हुई। बैठक को लालू प्रसाद ने खुद संबोधित किया। बैठक में रीतलाल यादव भी पहुंचे थे और अनंत सिंह के साथ कार्तिकेय कुमार भी। पटना सीट पर एमएलसी के लिए रीतलाल यादव के भाई और अनंत सिंह के खासम खास कार्तिकेय कुमार की दावेदारी चल रही थी, लेकिन इस दावेदारी में अनंत सिंह ने बाजी मार ली है और उनके खसम खास कार्तिक कुमार का टिकट फाइनल हो गया है।
नीतीश सरकार का बड़ा फैसला, सोलर लाइट से जगमग होगी गांवों की गलियां और सड़कें, जाने कब शुरू होगा काम।
जी हाँ, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के महत्वाकांक्षी सात निश्चय योजना दो के तहत अब राज्य के गांवों के रास्ते और महत्वपूर्ण स्थान सोलर लाइट से रोशन होंगे और इस योजना का क्रियान्वयन इस वर्ष 15 अप्रैल से शुरू कर दिया जाएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गुरुवार को यहां वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मुख्यमंत्री सात निश्चय योजना दो के अंतर्गत मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट योजना की प्रगति की समीक्षा के लिए आयोजित बैठक में अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट योजना का क्रियान्वयन 15 अप्रैल से शुरू करें। इसकी शुरुआत होने से गांवों के रास्ते और महत्वपूर्ण स्थान सोलर लाइट से रोशन होंगे। और अंत की बड़ी खबर, रोहित के कप्तानी में भारत ने रचा इतिहास। उनचालीस साल में पहली बार वेस्ट इंडीज के खिलाफ वनडे में किया क्लीन स्वीप, आखिरी मैच छियानवे रन से जीता। जी हाँ, टीम इंडिया ने वेस्ट इंडीज को तीसरे और आखिरी वनडे मैच में छियानवे रन से हराकर तीनों मैचों की वनडे सीरीज में क्लीन स्वीप कर लिया है। आपको बता दें कि टीम इंडिया ने वेस्ट इंडीज के खिलाफ पहली बार वनडे सीरीज में क्लीन स्वीप किया है। दोनों टीमों के बीच पहली वनडे सीरीज उन्नीस सौ तिरासी में खेली गई थी। तब से भारत एक बार भी 50 ओवर फॉर्मेट में वेस्ट इंडीज के खिलाफ कभी भी क्लीन स्वीप नहीं कर सका था। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार के पंचायतों में विधानसभा की तर्ज पर सवाल जवाब होने से गांवों को फायदा मिलेगा या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।